शुभ प्रभात मित्रों, मेरा नाम है अजय मौर्य और आप देख रहे हैं Ajay sir ji YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए कक्षा एक हिंदी का lesson plan लेकर के आया हूं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को बताता हूं कि डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, जहां आपको सभी विषयों के हजारों lesson plan देखने को मिल जाएंगे। इसलिए डिस्क्रिप्शन में जाइए और जैसे ही वहां आप टच करेंगे अलग-अलग विषयों की प्लेलिस्ट मिल जाएगी और वहां आप हजारों lesson plan का लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों, lesson plan बनाने में सर्वप्रथम ऊपर आपको लिखना होता है पाठ्य योजना संख्या, ये सबसे ऊपर रहेगा। फिर उसके नीचे आप लिख देंगे विद्यालय का नाम, जहाँ पे आप शिक्षण कार्य के लिए जाएंगे उस विद्यालय का नाम लिख देंगे। और उसके नीचे आप लिख देंगे छात्राध्यापक का नाम, छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका का नाम एक उसके नीचे आप लिख देंगे। और फिर उसके बाद आप पांच कॉलम बना लेंगे। पांच कॉलम आप बनाएंगे, दिनांक, कक्षा, विषय, चक्र या कालांश, उसके बाद अवधि। दिनांक के नीचे उस तिथि को अंकित करिए जिस तिथि में शिक्षण कार्य कर रहे हैं। जिस कक्षा को पढ़ा रहे हैं कक्षा के नीचे लिख दीजिए। और जिस विषय का शिक्षण कार्य कर रहे हैं, जैसे अब आज हम हिंदी का शिक्षण कार्य कर रहे हैं तो हिंदी लिख देंगे। जो घंटी होगी उसको आप चक्र में दर्शा देंगे और उसकी जो अवधि होगी अवधि में लिख देंगे। फिर उसके नीचे आप लिख देंगे प्रकरण। आज का हमारा प्रकरण है कि ऐ की मात्रा का ज्ञान कराना, ऐ की मात्रा का ज्ञान कराना। प्रकरण के नीचे आप लिख देंगे सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य में नंबर एक उद्देश्य है बच्चों में हिंदी विषय के प्रति रुचि जागृत करना। नंबर दो, बच्चों को मात्रा का ज्ञान कराना। नंबर तीन, बच्चों में हिंदी लेखन क्षमता का विकास करना। नंबर चार, बच्चों में हिंदी पढ़ने की क्षमता का विकास करना। फिर उसके बाद आप पांचवें पर आ जाएंगे बच्चों की मानसिक कल्पना शक्तियों को जागृत करना। फिर उसके बाद आप विशिष्ट उद्देश्य लिखेंगे। सामान्य उद्देश्य के नीचे विशिष्ट उद्देश्य लिखेंगे। विशिष्ट उद्देश्य में क्या है, बच्चों को ऐ की मात्रा का ज्ञान हो जाएगा तथा वह इसका प्रयोग भी सीख लेंगे। फिर उसके बाद सहायक सामग्री का नंबर आता है। सहायक सामग्री में देखिए, आय अक्षर से बनी हुई वस्तुओं का चित्र तथा अन्य कक्षा उपयोगी वस्तुएं। आय अक्षर से बनी हुई वस्तुओं का चित्र। उसके बाद आप शिक्षण विधि लिखेंगे। शिक्षण विधि में है प्रश्नोत्तर विधि और व्याख्यान विधि। शिक्षण विधि में प्रश्नोत्तर विधि और व्याख्यान विधि है। दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं Ajay sir ji YouTube channel को। दोस्तों, आप लोगों से छोटी सी अपील है कि दोस्तों अगर वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों लाइक बटन जरूर दबा दीजिए। फिर उसके बाद देखिए दोस्तों, शिक्षण विधि के बाद आप लिखेंगे पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में देखिए क्या है, बच्चे हिंदी वर्णमाला के सभी अक्षरों को पहचानते हैं तथा उनको आ, छोटी ई, बड़ी ई, उ, बड़ा उ, री, ए की मात्राओं की जानकारी है।
फिर उसके बाद आप प्रस्तावना प्रश्न करेंगे। प्रस्तावना प्रश्न में देखिए तीन कॉलम, क्रम संख्या, छात्र अध्यापक क्रिया, छात्र क्रिया। यहाँ पहला प्रश्न करेंगे किसी एक बच्चे को खड़ा करके, उस गाड़ी का नाम बताओ जो बैलों से चलाई जाती है। छात्र बताएंगे बैलगाड़ी। अब अगला प्रश्न पूछेंगे, बैलगाड़ी शब्द में कौन कौन सी अक्षर आई है? बैलगाड़ी शब्द में कौन कौन सी अक्षर आई है? तो छात्र बता देगा। छात्र बताएगा, कहेगा कि ब आया है, ल आया है, ग आया है और अड़ आया है। फिर तीसरा प्रश्न बना देंगे कि ब अक्षर पर कौन सी मात्रा लगी है? तो ब पे देखिए आई की मात्रा लगी, लेकिन आई की मात्रा नहीं जानता है तो मौन हो जाएगा, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। फिर इसके बाद उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन में कहेंगे बच्चों आज हम लोग ऐ की मात्रा का विस्तृत अध्ययन करेंगे। प्रस्तुति, उद्देश्य कथन के बाद प्रस्तुतिकरण में दो कॉलम बनाएंगे, छात्राध्यापक क्रिया और छात्र क्रिया। यहाँ देख लीजिए बच्चों को बताएंगे बैलगाड़ी। बैलगाड़ी शब्द में ब अक्षर पर ऐ की मात्रा लगी है, जिसको चिन्ह, उसका चिन्ह बना से प्रदर्शित करते हैं। बता दें कि यही चिन्ह है उसका। छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, अब कुछ उदाहरण लेकर के बताएंगे। जैसे गैस, गै पे ऐ की मात्रा लगी हुई है और धन स, स पे कोई मात्रा नहीं लगी है। फिर ऐ की मात्रा का यहाँ चिन्ह लिख देंगे नीचे, तो क्या बन जाएगा, गैस बन जाएगा। पैसा में देखिए पै पे आई की मात्रा लगी हुई है और स पे आ की मात्रा लगी हुई है। फिर नीचे इसका चिन्ह लिख देंगे, बराबर पैसा हमको प्राप्त हो जाएगा। ऐसे ही तोड़ तोड़ कर बच्चों को बता देंगे। श्यामपट्टकार में भी देखिए कुछ उदाहरण ले लेंगे, बैठक और पैदल, ऐसे भी आप इसका विच्छेद कर देंगे। ब पे आई की मात्रा और ठ और क पे कोई मात्रा नहीं लगी है, फिर आई की मात्रा चिन्ह लिख देंगे। उसी, उसी प्रकार पैदल में प पे आई की मात्रा और द और ल पे कोई मात्रा नहीं। छात्राध्यापक बच्चों से श्यामपट्ट कार्य उतारने के लिए कहेंगे। निरीक्षण कार्य, छात्राध्यापक कक्षा में घूम घूम कर छात्रों की कॉपियों का निरीक्षण करेंगे कि वह श्यामपट्ट कर कॉपी में उतार रहे हैं या नहीं। फिर उसके बाद पुनरावृत्त प्रश्न कर लेंगे। पहला प्रश्न है, बैठक शब्द में कौन कौन से अक्षर आए हैं। नंबर दो, बैठक शब्द में ब अक्षर पर कौन सी मात्रा लगी है। नंबर तीन, पैदल शब्द में ऐ की मात्रा किस अक्षर पर लगी है। फिर उसके बाद आप गृह कार्य दे देंगे बच्चों को। बच्चों आप लोग घर से ऐ, ऐ अक्षर से बनने वाले सात शब्दों को लिख करके लाएंगे। फिर उसके नीचे हस्ताक्षर पर्यवेक्षक रहेगा, फिर हस्ताक्षर छात्र अध्यापक रहेगा। इसी के साथ lesson plan समाप्त होता है दोस्तों। आप लोगों से एक अपील है कि वीडियो को लाइक नहीं किए हैं दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा जहां आपको सभी विषयों के हजारों lesson plan देखने को मिल जाएंगे। जय हिंद, जय भारत।